नमस्कार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों आप शबी को बता दे कि अगले चार दिनों के अंदर आप शबी के चार बड़े शपने शच होने वाले हैं जिहां दोसों आप शबी को बता दे कि आने वाले चार दिनों का श्मी आपके लिए कोई मामुली शमय नहीं होगा, जिहां दोसों यह समय आपके वे शपने शच होने वाले हैं, वे चार बड़े शपने शच होने वाले हैं, जिने जानकर आप अपने आखों में खुशी के आ मेहनत भी किये हैं जन्हें पूरा करने के लिए आपने इश्वार शेवी प्रात्ना क्या है जल्य पूरा करने के-लिए नजाने आपने कितने दिन रात तक एक यह हैं ज्ब दोसुं, आने वाले चार दिनों के अंदर शच होने वाले हैं दोस्तों आप शिवी को बिता दें कि जब हम इनके वारे में आप शिवी को बिताने वाले हैं तो दोस्तों खुशी से आप नाचने लगेंगे जिए दोस्तों कुछ इस प्रकार की गरों की प्रस्तिती बनने वाली है जिन में दोस्तों आप खूशी-खूशी अपने जीवन को वैतित करेंगे जिन में घर परिवार में खूशी ओका माहुल रहेगा है जिहां दोस्तों आप शवबी को बिता दें कि ये के घर आने वाले हैं जी हां दोस्तों आप शिबी को बता दें कि आने वाले चार दिनों का शमय दोस्तों आप शिबी के जिन्दगी के शबसे महत्पुन शमे होने वाले हैं जिए दोस्तों आज के इस सकारशकरम में हम आपशिबी के जुनकाल की वो बड़े भाश्वानी करने वाले हैं जिन्हें जानकर दोस्तों आपशिबी के खुशियों का कोई ठिकाना नहीं देगा लेकिन दोस्तों हम आप शिबी को बता दें कि आज के इस वीडियो में हम आपको कुछ महत्पुन सचाईबी आप शिबी को बताने वाले हैं कुछ इसे सचाईशी आप शिबी को रूबरू करवाने वाले हैं जिने जानकर दोस्तों आप शिबी के होस भी उड़ेंगे और दोस्तों जब आप यह बातों कुछ उनेंगे तो दोस्तों आप यह बात जरूर ही कहेंगे कि काश आपने यह बात हमें पहले बता दी होती हमारा जिन्दगी ही बदल जाती जिया दोस्तों इसलिए दोस्तों हम आप शुविख को विदा दें कि आपके कुंडले में शुकर शनी और गुरु के सिति बहुती भागिशाली बनने वाली है। जिया दोसों हम आप शिवी को विदा दें कि गुरु का शात आया श्मी आपके शनी के स्थान पे होने वाले हैं जिन के गार दोसों शस नाम का भी शुबियोग कर निर्मान होगा और दोसों मालवाई नाम का भी शुबियोग कर निर्मान होगा जिया दोसों यानिकी जहांपर भुलिनात आपशिवी के घर आने वाले ही शाक्षात यश में मंगल यानिकी भगवान महाबली हर्माजी भी आपशिवी के उनकाल में प्रशन नहीं रहने वाले ही जियां दोसों अगले चार दिनों तक दोसों जो भी व्यक्ति इस वीडियो में जो हम बात बताने वाले उन बातों को ध्यान में रखेगा दोसों उन शबी का ध्यान जीवन बिल्कुल ही शबल हो जाएगा और दोसों इस धर्ती में कोई भी इशान इसान नहीं है जो उशेर रोक पाएगा जे दोसों शफलता पाने शी काम्याबी पाने शी या फिर अपने जुनकाल में तरक्की को पाने शी दोसों कोई भी इशान रोकने शक्ता दोस्तों आने वाले चार दिनों का श्रमे आपके लिए बहुत ही भागिशाली शम्मे हैं भगवान बोलेनात और मातालक्ष्मी की असीम अनुकमपा आप्षिवी को प्राप्त होने वाली है दोस्तों इस वीडियो में हम आपको शम्मपुन ज्यानकारी देने वाले हैं कि अगले चार दिनों का श्रमे आपके लिए आखिर केशे रहने वाले हैं कौन-कौन श्री बातों का ध्यान आपको रखना होगा कौन-कौन से बड़ी scheme आपको मिलने वाली है दोसों कौन-कौन से छेत्र आपके लिए भागी चाले होंगे जे दोस्गों शाधी-शाध मात, लक्षमी और देवों के भדवान-भुलेणात के शिर्वाज शीयाप शिवी किज़न काल में कौन-कौन शे बड़ी चमतकार होने वाले हैं दोस्वों शबी के बातों शे आपको अबगत गराने वाले हैं शबी के दोस्वों प्रशनों का हम आपको दर देने वाले हैं दोस्वों बहुत ती मैधमन वीडियो है दोस्तों वीडियो को शुरू करने से बहले शर्फ पृतम जो भी भगवान भोले नात और धनकी देव माता लक्ष्मी के सच्चे पीरभगते ही दोस्तों चैनल पर नए हैं सबसे पहले सच्चे मन से चैनल को शब्ट्राइब कर लें ताकि भगवान भुलेनात और माताल लक्षमी का शिव मशिरवाद आप शिवी को प्राप्त हो जिया दोसों शादी साथ इस वीडियो को अपने प्यारे हांतों शिएक प्यारा शलायकर जरूर किजेगा और दोसों कमेंट बॉक्ष में शच्चे मन शच्चे शर्दा भाउख्षी जय मालक्षमी हर हर महादेव जरूर ही लिखिएगा दोसों भगवान भुलेनात और माताल लक्षमी आप शिवी के उनकाल के शारे कश्णों को दूर कर देंगी जिया दोसों तो यह दोसों अब आपको बताते हैं दोसों हम आप शिवी को बता दें कि यश्मी सुक्र की स्थि आपकी राशेशी लाब की स्थि में है दोसों शाथी शाथ आप शिवी को बता दें कि यश्मी गुरू और शनी की भी स्थि बहुती परबल है जो योग बन रहे हैं, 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 जो योग बन रह बहुती बड़ा शुवयोग बन रहा है यानि कि दूस्वों कडरोपती योग बन रहे हैं दूस्वों आप शुवी के जुनकाल में बहुती बड़े लाब मिलने वाले हैं दूस्वों कडरों के लाब मिलने वाले हैं कि शबी बातों के बारे में हम आपको विश्ताह शें बताने वाले हैं। तो दूस्छो इन शबी बातों से शुआएगा। जिया दोस्तों, शब से पेले दोस्तों, हम आप शुक बता दें की शुक्र का गादाश भाव में बल्वान हो जाना जातो को हमेशा शुक धन और साव्र देरे राप्द करवाते हैं जिया दोस्तों और याश में आर्थिक शंकट से जूड़ी शंबने जो भी शमश्याय हैं वे आपके जुनकाल से दूर होने वाले हैं लाब के बहुत शारी मोके खुलने वाले हैं जे दोसों येश में शुक्र के स्थिति आपके जुनकाल में अच्छी है तो दोसों माता लक्षमे की शाक्षात के रिपाप शुवी को पराप्त होने वाली है जे दोसों और येश में आपके कुंडली में दोसों शुव नाम का भी शुवियों का निर्मान हुआ है जे दोसो दोस्तों समाल में आपको शमान भी प्राप्त होते हैं, शबी लोग आपके शमान इशली करते हैं कि आपके अच्छे भाव होते हैं, बस दोस्तों आप शिवी को बता दें कि इन्हीं के कारण आप शिवी के जुनकाल में कई बार शिव का भी आशिरवात प्राप्त होते हैं, जे दोस्वूं और इन्हीं शभी के कारण आप शिवी के जुनकाल में अशि में शिव नाम का भी शुवयों करनेद मानून हुआ है। यानि कि दोस्वूं अब आप शिवी के जुनकाल में बहुत ही बड़ी खुशी वबरी घगवान शिव और धन के दिवी लख्षमी अगले चार दिनों के अंदर देने वाले हैं, तो दुस्तों अगले चार दिनों में आपको कुछ बातों का ध्यान भी रखना बहुत यह खाहर होंगे और कुछ कार करना आपके लिए बहुत यह जरूरी भी होंगे, तो दोस्तों इस वीडियो को बश आप शुरूश ले करन तक ध्याश देखियेगा दोस्तों हम हरे के बात आप शिवी को बिल्कुल ही ध्याश रमजाने वाले हैं हरे के बात आपको ध्याश बताने वाले हैं कि कौन-कौन शे लाब कौन-कौन शी खुशकवरी आप शिवी को मिलने वाली है जिया दोसों सबसे पहले हम आप शिवी को बता दें कि शुक्र की स्थिति आप शिवी के कुण्डली में अच्छे होने के वज़त से दोसों आप शिवे के जुनकाल में जो भी यश्य कारे हैं जो पिछले कईश में से पेशों की वज़े से रुख गए हैं या फिर दूस्वों कईशारे से आपके काम रुके हुए मात्रे आपके पेशी के वज़े से तो दोस्वों आप शिवी को बताया थे कि आपके वेशारी काम अगले 4 दिनों के अंदर बनन काफी आप अपने जुनकाल में मेहनत भी किये हैं उन शिवी का मेहनत काफी फल आप शिवी को ब्राप्त होने वाले हैं जे दोस्वों शादे शाद हम आप शिवी को बिदा दें कि ये श्य में आपके मेहनत का फल इसलिए आप शिवी को मिलेगा कि दोस्वों आप शिवी क प्रुछन दो फिर बी कार बना नहीं है लेकिन हम आप शुबिक को इनके फीशे काराशी कर्म करते हैं दोसों आपने पिछले शमें तराल में बहुत यदा मेहनत की हैं या फिर बहुत यदा आपने पिछले शमें में दुख को देखा है जिहां दोसों हम आप शिबी को बता दें कि पिछले शमें से ही आप पने जनकाल में इतना मेहनत कर रहे हैं कि दोस्वों आप यह बात किशी को भी नहीं बताते हैं, दोस्वों आप शिवी लोग इतने करमशील हैं कि दोस्वों किशी के दिल को भी आप स्ठेश पहुचाना नहीं चाते हैं, दोस्वों आप हमेशा याचीज शोचते हीं कि जो लोग हमारी शाथ आज बुरा कर रहे है उनके शाथ कल बुरा होगा कि आखिर इश्वर कब तक हमें दुख देगा दोस्तों बहुत शारी विजार आफशिवी के मन में चलती हैं लेकिन दोस्तों हम आफशिवी को बता दें कि इश्वर हमेशा आफशिवी के साथ है कभी भी आपके भाग खराब नहीं हुए कभी आपको गरों का शुप फल नहीं मिला है लेकिन दोस्तों कई वार एशे होते हैं जब गरों के इस्तिती बदल जाती है जब बहुत शार एशे गरों के इस्तिती एक्षात हो जाती है जिनके कारण कई बार असुप प्रस्ति का निर्मान होता है लेकिन दोस्तों आपने जो मेहनत किरते हैं आपने जो भी मेहनत किया है दोस्तों उन शबी का फल आपको एक नाएक दिन तो मिलना है जे दोस्तों जो भी आप अपने जुनकाल में मेहनत करते हैं जो भी परिश्रम करते हैं दूसरों, उनका फल तो आपको मिलना एक नाइक दिन है। जिन दोसरों, इशली तो कहते हैं कि दूसरों भगवान की घर देर है, लेकिन अन्धेर नहीं है। जिन दोसरों, और अगले आने वाले चार दिनों का शमे भी, आप शिवी के जूनकाल मे होने वाले हैं जिन से कोई भी दुश्मन आप शिवी का कुछ बिगाड नहीं पाएगा आपका बाल भी बाका नहीं कर पाएगा कि उदूस्थों येश्मी देवों की देव महादेप का हांथ आपके शीर पर है और दूस्थों आने वाले चार दिनों में आपको बड़े खुशकवरी मिल करी रहेगी जिया दोसों आप शिवी को विदा दे कि आने वाले चार दिनों का श्मे करों की इस्तिती बहुत ही परवल है जिनके कारण दोसों कारिशत में आपको नए कारियों की प्राप्ति होगी जो भी आप कारिय कर रहे हैं उनमें पद्वन्ति होशकती है जो लोग पिछले कैश में से भी रोजगार है रोजगार की तलाश में है या फिर दोसों जो लोग पिछले कैश में से नए रोजगार की तलाश कर रहे हैं दोसों उन्हें शबी की मुनकामनाई यश्मे पूरी होने वाली है क्योंकि शाक्षात देवों के देव महादेव का शाय आपशिवी के कुण्डली में पढ़ा है जिन के कारण आपशिवी को यश में सभी कारियों में लावगी ही फराप्ती होगी परंदू आपको कुछ बातों को लेकर शावधन अगले चार दिनों में रहना होगा जिया दोस्तों हम आप शिवी को बिताने की यश में अगले सार दिनों के इंदर आप कोई भी इस तरी हो कोई भी पिरूश हो दोस्तों किशी के भी शात धोखा करने की कोशिश बिल्कुल ही ना किजीगा दोस्तों एशा अगर आप करेंगे जो भी शाय आप शिवी के जुनकाल में है जो भी आपकी कुंडली में शिवनाम का शुब्योग है दोस्तों इनका शुब प्रभाव आप शिवी को देखने को मिलेगा दोसों सबी का जो एक शाथ सन्योजन होता है दोसों इनने ही से राज योग का भी निर्मान होता है जी या दोसों और आने वाली चार जिनों का शमय आप सबी के जुनकाल के लिए बहुत ज़्यादा भागेशाली शमय है या शमय खुद को शाबिद करने वाला शमय है या शम खुद को एशा कोई दिखाने का शमय है कि दोस्वों सभी लोग जो लोग आपके नाकामियाबी दिखना चाहते थे उनको अपना कामियाबी का जंडा दिखाने का शमय है जिया दोस्वों शमय बहुती बलवान है दोस्तों बश आपको कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा उश्यक है जैसे कि दोस्तों अगले चार दिनों तक दोस्तों कोई भी कार आप बेफुजिल के कारी बिल्कुल भी मत केज़ेगा बिल्कुल ही उन्हें सच्चे मन से किजिएगा किशी के कहने पर कोई भी कारें के शुरुवात भूल कर भी मत किजिएगा इन्शे आपको खानी हो शक्ती है अश्पलताएं आपके हाथ लग शक्ती है क्यों दोसों इसमे गरहों की इस्तती बहुत ही अच्छी आपकी कुंडल होंगे क्यों दोसों बहुत शारीशी लोग होते हैं कि उनके जुनकाल में बहुत शारीशी बिश्वासी लोग होते हैं जिन पर विश्वास करते हैं और उनकी बातों पर चलते हैं तो दोसों इसे भूल आपको नहीं करना है शाद शाद अगले चार दिनों तक आपको किश बिशिश्वे सब्सक्राइब सब्सक्राथ इंय lige तूटिश्यस ब्लतब को यहां तो बहुद कि कुंडली में जो भी अशुब गरा है, जो भी आपको नुक्शान पशा함ा जाता है, वो भी शानत होगे, कि दोषों, आपकी कंडली में बहुत यच्छी योग का निर्मान है, जे दोषों येश्मि शिव नाम का शुब्योग है, तो दोषों, इन्शे युटे बच्चों परúaपको घूशा नहीं करना है। जे दूसों किशे के भी बारे में आपको बुरा नहीं सुझना है, किसी के भी प्रति आपको गलत भावना है, अपने अंदर भूल कर भी नहीं लाने है। जे दूसों हम आपको बता दें कि ये बाते हैं हमेशा इश्वर को ही प्रशन आती है, जो लोग एशे कारियों को अपनाती हैं उनके जनकाल में इश्वर हमेशा प्रशन रहती हैं। कोई भी स्तरी हो चाहिए वो आपकी माँ हो, बेहन हो, बेटी हो आपिर दोस्तों समाज के कोई भी स्तरी हो। उन्हें भूल कर भी अब शब्द नहीं बोलना है। ना ही उन्हें चिडाना है, ना ही उन्हें परिशान करने की कोई भी कहर करने हैं। दोस्तों, अगर आप एशा करेंगे, तो धन की दिवी माता लक्षमी आप शिवी के घर में बिरेजमान होंगे। दोस्तों, घर में जो भी शमश्या हैं, जो भी शंकड़ है पेशों के लेकर, जो भी आर्थिक तंग्या है धन को लेकर। दोस्तों, वे शारे अर्थिक दंग्या शमाप्त हो जाएंगी, और धन की दिवी माता लक्षमी कवाश आप शिवी के जिवन काल पर रहने वाले हैं। जिया दोस्तों, इश्क उप्रांदी दोस्तों, हम आप शिवी को बिदा दें, कि यश्मी आपको अपने जुकाल में कौन-कौन शे महत पुन उपाई करना है। चार दिनों की अंदर आपको जाड़ू को किशी को भी दान में नहीं देना है। दोस्तों, शर्सों की तेल अरपित करना शुब मना जाता है। लेकिन खराब और उप्यों की आगया तेल का दान भूल कर भी नहीं करना चाहिए। जिये दोस्तों, और अगले चार दिनों के अंदर तो आपको भूल कर भी नहीं करना है। इसके उप्रादी दोस्तों, हम आप शुब को इदा दें। कि किसी भी भूके को ताजा भोजन का दान करना बहुत यदा पूर्ने की प्राप्ति होती है। जिये दोस्तों, इसलिए अगले चार दिनों के अंदर आप इर्शे किर्याय कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, भोल कर भी आप किशी को बास्वी भूजन का दान मत किजेगा। दोस्तों, इनसे घर में हमेशा असुबदा फिलती है। और घर में जो भी देवी दिवदा का वाश होता है। दोस्तों, वो हमेशा के लिए हट जाते हैं। इसलिए दोस्तों इशा आप अगले चार दिनों में भूल कर भी मत किजेगा जे दोस्तों और बास्वी भोजन का दान आपको जीवन भर भी नहीं करना है लेकिन दोस्तों चार दिनों में हम आपको इश्री बताए हैं कि दोस्तों चार दिनों में जो घरों के स्थिती है वो बहुत ही परफ़ल है जिया दोसों इश्या करना दोसों आपको बहुत ही मुश्किलों का शामना करवाता है दोसों हमेशा घर में विवाद होंगी और कोट के चेहरी के मामले पढ़ेंगे और धन की बहुत ज्यादा होंगी जिन दोस इसलिए आप इनका खास ध्यान रखें इश्क प्रांदी दोस्तों हम आप शिवी को बता दें कि यश्मे कौन से कारे आपको करना है दोस्तों अगले चार दिनों में आप शिवी को अपने जुनकाल में बहुत शारी परविरतन लाने हैं जो बहुत ज्यदा परशन हो जी दोसों इनके लिए आपको क्या करना है कि शुकरवार की शाम को तुलसी के पोधे के शामने गाय के घी का दीपक जलाए और ओम श्रींग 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 मंत्र का आपको जाब करना है दोस्तों इस उपाई शे आर्थि घानी कम होती है और भर श्यदेव भड़ता है और दोस्तों धनानी कभी भी नहीं होती है अगर आपके घर में शंग है तो दोस्तों मोती का व्युस्ता करके उनमें जरूर ही रखिएगा इसको प्रांदी दोस्तों हम आप शिवी को बदा दें कि अगले चार दिन्यों में आपको एक उपाई क करना है जिन से दोस्तों आप शिवी के जूनकाल में भगवान शीव शबश्यदा परशन होंगे जिए दोस्तों हम आप शिवी को बदा दें कि हर शुबह उठकर आपको तूलसी को जल के शाथे दोस्तों उनके जड़े में माथे को भी ज़रूर लगाएं जिए दोस्तों हमेशा उनके जुनकाल में खोशियां होते हैं और वगवान शीव भी उनसे प्रशन होते हैं। जी हैं दोस्तों, क्यों दोस्तों हम आप शुक विदादने की माताललक्षमी का शम्मन भी शीव से हैं। इसलिए दोस्तों आपको शुक विदादने की अगले चार दिनों के अंदर आपको कौण शा महतपुन भाई करना है। जी दोस्तों, जो कि आपके घर के लिए बहुत जदा अवश्याख हैं, और घर में आये महमानों के लिए, घर में आये देव-देवद्दां के लिए भी, शबच-जदा महत पुन हैं। जे दूस्वों, धोस्वों हमेशा आपको सुबा और शाम की समय घर में दूप देखाने हैं, दोस्वों इनसे घर में आए जोवी मातालक्ष्मी और भगवान शीव हैं, वो प्रेशन न होंगे, और दोस्वों आपके मन में, आपके शरीड में घर में हमेशा ही शान्तिक एस क्या 실वाश्य आप शिपी के घर में नकार्थ मुकता हमेशा खत्म हो जाएंगी जो भी नकार्थ मुझ अवास्ट दोश है उन शबीशे मुक्ती मिलेगी की दोस्व, अगले चार दिनों के के शमे में माताल लक्षमी और भगवान शिव की मनशे पूजा करनी है जिन दोस्तों हम आप शुग बदा दें कि भगवान शिव को बिलपत और दूद अवश्य अरपित किजेगा उनका भीषय किजेगा और शाथ यगले चार दिनों में माताल लक्षमी की भी आपको पूज करने हैं उन्हें लाल पुष्प अरपीद करना है दोस्तों ध्यान रखेगा इश्ग प्रादि दोस्तों जूवी परशाद आप शिवी के घर में आते हैं दोस्तों उन्हें घर में भी दिजेगा दोस्तों घर के शवी परिवारों में उन्हें बाढ़ना है दोस्तों इस बात शावित होंगे और बगवान भोलिनाद और माताल लक्षमी हमेशे आपके जुनकाल में प्रश्ण रहेंगे जिया दोस्तों इश्कुप्रादी दोस्तों हम आप शुप गुदा दें कि अगले चार दिनों के इंदर आपको अपने जुनकाल में एक बहुती बड़े और महतु अपने जुनकाल में आप कोई भी एश्या गलत किरिया ना करें जैसे कि दोस्तों होते हैं मांशारी भोजन को आपको बिल्कुल भी शेवर नहीं करना है दोस्तों इस बात को आप ध्यान में रखीएगा इसको प्रादि दोस्तों आप शुआत्विक भोजन कर सकते हैं ये आपके लिए बहुत ही महत्पुन शाविद होंगे जी हैं दोसुं एश अगर आप करेंगे तो आपके घर में माताल लक्ष्मी और भगवान भुलनात प्रशन होंगे और आपके घर में वाश करेंगी आपके माश्यक शांती श्मी बढ़ने वाली हैं जी हैं दोसुं शादिशा दोसुं हम आप शुक विदादी की अगले चार दिनों तक शुभा और शाम आपको अपने घर में कपूर जलाना चाहिए जी हां दोसुं घर में किशी भी परकार की जो अकास में घटना है दुर घटना है दोसुं वे शबी टल जाएंगी रात्री को शोने से पहले आपको कपूर जला कर ही शोना है जी दोसुं ये अगले चार दिनों के लिए सबसे ज़दा लावकारे शाविदों की कि दोसुं धनकी देवी माता लक्ष्मी और भगवान भुलिनात के इस्तिती अश्मी आपके कुंडली में अच्छे हैं जिने दोसुं आपको जानना है और इन्हें जरूर ही करना है इश्क प्रांदे दोसुं हम आप शुक बता दे कि अगले चार दिनों तक तवे को शदेव ही लिप्टा कर रखना है जे दोसुं विश्या मना जाता है कि तवे को खड़ा करके रखने शे घर में लड़ाई होती है इश्के लावाय भी घर में गैस पर खाली नहीं चोड़ें जी है दोसुं कुछ लोगों की आदत होती है कि वे रोटी शेकने के बाद उन्हें खाली तवाही गैस पर चोड़ देते हैं यूँ ही चोड़ देते हैं कि अगले चार दिनों में आप इस बात का खास दिन रखें साथी साथ दोस्तों हम अगर की शिफाई जब भी करते हैं तो दोस्तों उन में शे थोड़ा अचा गुब मुत्र जरूरी रखिएगा दोस्तों इन श्रे आप श्पीके घर में जो भी नकारत्मक उरजाये हैं उन शभी का वास अठेगा और भगवान भोले नात और माताल लक्षमी आपसे बहुत यदा परशन होंगे जिया दोस्तों इसके उपरांदे दोस्तों हम आपको एक महत्कुन उपाय बताते हैं कि भगवान भोले नात को आपको प्रिशन करना है भगवान भोले दोस्तों एतने भोले हैं कि मात्रिक बिलपत्र शेही वो बहुत ही प्रिशन हो जाते हैं मनेता है कि जो भी शिविलिंग पर नेमित रूप शे बिलपत्र चढ़ाता है उसकी हर तरह की मनोकामनाएं भगवान बुरेनात पूरी कर देते हैं इसके अलाव भगवान शिव को शमी के भी पत्ते बहुत यह पशन होते हैं इसलिए शावन के हर दिन शिविलिंग पर शमी के भी पत करने के लिए भगवान शिव की किरपा पाने के लिए दोस्um इन बातों का आप बिलकुल ही खास जान रखेगा जया दोसों को शेज्विलिंग आतायल को प्रक्ष्ण करने के लिए आपको शुकरवार की दिन माताल लक्ष्मी जी की मंदृ में एक जटा वाला नार्यल कमल फूल शवा मिटर गुलाबी या फिर शफेद कफड़ा चमेली का तेल दही शफेद मिठाई एक जोड़ा जनेव शाथ माताजी को अरपित करना है इसकी बाद दोस्तों कपूर और देशी घीशे आर्ती करें और श्री शुत का पाठ करें जो तो दोस्तों हम आप शुक ब तो दोस्तों इन चार दरों में इनकारें को किज़ेगा आप शुवी की इनकाल में जो भी शमयचा है जो भी शंकट है उन शबीशी स्वयंग माताल लक्षमी और भगवान भुलिनात शुटकाराज अवशे दिलाएंगे तो दोस्तों फिर मिलते हैं नई वीडियो में तब तक लिए आप शुवी का धन्यवाद आप शुवी का दिन शुभ हो मंगल मैं हो